ये मैं इतना आपसे समझना चाहता हूं कि अब वो अपील में गए हैं, हो सकता है अपील से उनको रिलीफ मिल जाए। अभी एक सांसद जो है जिनकी सदस्यता चली गई थी वो दोबारा उनकी सदस्यता बहाल हो गई है। तो फर्ज कीजिए उदाहरण स्वरूप राहुल गांधी के साथ ऐसा हो जाता है, तो क्या उसके बाद भी आप जो ये प्रिविलेज में लेकर के गए हैं मामला, ये बरकरार रहेगा?
वो तो बरकरार है, उनके संसद सदस्यता खत्म होने के बाद भी जो है ये बरकरार है, प्रिविलेज मेरा खत्म नहीं हुआ है और हम उनको सजा दिलाना चाहते हैं।
ठीक ठीक।
तो मेरा जो प्रिविलेज है, प्रिविलेज खत्म नहीं होता है, प्रिविलेज कायम रहेगा और हम प्रिविलेज को इंसिस्ट करते हैं।
तो ये ये आपने दर्शकों के लिए एक बड़ी अहम बात बता दी कि अगर वो अपनी सजा माफ करा के कोई राहत लेकर वापस लोकसभा पहुंच भी जाते हैं तो ये प्रिविलेज का जो सवाल है ये खड़ा रहेगा, अभी भी उनके सर पर, उनकी सदस्यता पर एक तलवार और लटकती रहेगी। बहरहाल ये तो ये तो कानूनी और नियमों की बात हुई। अब मैं इसकी पॉलिटिक्स की बात आपसे निशिकांत जी करना चाहता हूं। सवाल लोगों के मन में यह है कि ये जो कुछ हुआ इसका फायदा नुकसान किसको होगा? राहुल, बहुत से लोगों को लगता है राहुल गांधी को इसका फायदा पहुंचेगा। अभी कर्नाटक में चुनाव होने जा रहे हैं, वहां जाके वो इस बात का, इस, इस बात की सिंपैथी नहीं उठाएंगे, लोगों के सामने इस बात को नहीं रखेंगे, देखिए मेरी तो सदस्यता तक छीन ली गई, मेरा घर छीन लिया गया, इस तरीके का व्यवहार मेरे साथ हुआ है, मैं कौन से परिवार से आता हूं, उस परिवार के व्यक्ति के साथ कैसा बर्ताव किया जा रहा है, और इसका नुकसान सीधे सीधे आपकी पार्टी को नहीं होगा।
देखिए, मैं जिस पार्टी से हूं ना, या हमारी जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, वो परिवार से बड़ी पार्टी और पार्टी से बड़ा देश। सवाल देश का है, सवा, सवाल जो है वोट बैंक की राजनीति का नहीं है, नफा नुकसान का नहीं है। सवाल यह है कि यदि कोई गलत है और इसके कारण यदि पॉलिटिकल आपको कोई बड़ा नुकसान भी हो जाए तो कोई इससे फर्क नहीं पड़ता है। सवाल यह है कि आपको देश की अस्मिता बचानी है कि नहीं। देश में जो ये परिवारवादी पार्टी है और जो अंग्रेजी मानसिकता के लोग हैं, मैं आपको एक कदम आगे बढ़कर कहना चाहता हूं, अटल बिहारी वाजपेयी जी यदि धोती पहनकर इस देश के प्रधानमंत्री बने तो इसी तरह के जो अंग्रेजीदार लोग थे और जो परिवारवादी पार्टियां थी, उन्होंने उनको कभी एक्सेप्ट नहीं किया। आज यदि एक गांव गरीब का आदमी, चाय बेचने वाला कोई आदमी देश का प्रधानमंत्री हो गया तो आप सोशल मीडिया पर देख लीजिए, अंग्रेजी मीडिया पर देख लीजिए, अंग्रेजी बोलने वाले लोगों को देख लीजिए, और खासकर जो परिवारवादी पार्टियां हैं जो कि डायनेस्ट पॉलिटिक्स रखना चाहती हैं, उनको किसी को भी नरेंद्र मोदी जी पसंद नहीं है।
जी
आप देखिए उनका कौन विरोध कर रहे हैं, उनका विरोध तेजस्वी यादव कर रहे हैं, उनका विरोध अखिलेश यादव कर रहे हैं, उनका विरोध उद्धव ठाकरे कर रहे हैं, उनका विरोध स्टालिन कर रहे हैं। ये सारे लोग जो है वो परिवारवादी पार्टियां हैं, उनका विरोध राहुल गांधी जी कर रहे हैं। यदि आप देखेंगे तो जो बड़े बाप के बेटे हैं या जिनके फादर पॉलिटिक्स में बहुत आगे हो गए या अंग्रेजीदार लोग हैं, वही उनका विरोध कर रहे हैं। गरीब लोग विरोध नहीं कर रहा है, गरीब लोग उनको वोट दे रहा है, इसीलिए वो दो बार जो है ज्यादा बहुमत से सरकार बनाए।
नहीं, लेकिन निशिकांत जी, अब आप देखिए, अब आप उन पार्टियों को कुछ भी कहते रहिए, आप उनको आ, बड़े बड़े बाप की या, या उनके पिता कामयाब पार्टी चला रहे थे उनकी संतान कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, परिवारवादी कह लीजिए, अंग्रेजी दान कह लीजिए, भाई उनकी लेकिन एक राजनीतिक हैसियत है।
तो जो राहुल गांधी,
तभी तो आप उनसे चुनाव में भिड़ते लड़ते हैं ना, अखिलेश यादव हो कोई भी हो, ऐसे ही राहुल गांधी है, तभी तो राहुल गांधी का नाम दिन भर आप लिए रहते हैं ना, वरना निशिकांत दुबे क्यों राहुल गांधी के पीछे पड़ेंगे? राहुल गांधी कुछ है तभी तो आप उनकी सदस्यता लेना चाहते हैं ना।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।